तो कमल भीया 130 का जगाहा मतलब यार शांदार अमेजिंग मतलब अभी तक हमने बहुत सारे थ्री वेज के शूट किये हैं और ये इतना ओसम मतलब में क्या बता हूँ आपके चहरी के खुशी बता रही है कि हाँ ये कितना अमेजिंग फ्लैट है और आप कस्टमर के लिए लेके आयो तो बहुत ही कुछ अमेजिंग होने वाला है मैं सबसे पहली चीज़ शूरू करूँगा इसकी लोकेशन मेट्रो कनेक्टिविटी और जो बेसिक एमेनिटीज होती है उसके साथ तो फटा-फट से अब हैंड ओवर कर रहा हूं कमल भीया को फटा-फट से जो भी चीज़ है वो बताएंगे कमल भीया कमल दिपका नमस्कार कैसे हैं आप सब और मुझे खुशी हो रही है कि आप लोगे मुझे पुरा सपोर्ट मिल रहा है और आगे से ही मिलता रहेगा आपके लिए बहुत प्रैम लोकेशन के अंदर में 206 गज की सैड के अंदर 206 गज की सैड है जिसमें अबने 130 गज फ्रेंच पे 130 गज बैक सैड पे अमेजिंग 32 के फ्लेट बना रखे हैं रही मेटो की बात तो मेटो हाड़ली यहां से 500 मिटर है 500 मिटर नेर अबाउट पड़ते हैं मारके बिलकुछ टची में आरे समरोड की मारकेट है तेज़ फिटा रोड होस्पिटल स्कोल सारे नेर अबाउट है पार्क वार असबास पास ही मिल जाएगे हैं अपर बड़ी प्रैम लोकेशन 130 गज में 3BS के लिफ्ट गाड़ी पारकिंग हलो दोस्तों स्वागत है अब लोगों का ग्लोबिल हो मिंडेश की एक 3BHK में तो 3BHK की जब मैं बात कर रहा हूं तो आप स्टार्टिंग में ही सबसे पहले और सबसे शांदार अट्रैक्शन है इसका जूमर 3BHK के hall में खड़ा हूं इतना spacious है ये flat flat का size बताते तो मैं तो ये है 130 गज की site है ये 3BHK so start करूँआ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा camera और मैं मेरे distance को देखिए और इतना ही distance है आपके hall में इतना ही space है आपके hall में now hall के साथ एक छोटा सा map आपको समझाते तो मैं यहाँ पर एक room है यहाँ पर एक room है यह आपका modular kitchen है यहाँ और रूम है और एक common washroom area हम आपको provide कर रहे हैं यहाँ पर so hall से निकल करके अगर मैं आगे बढ़ता हूँ तो first bedroom के अंतर move on करूँगा first bedroom के अंतर move on करते हैं और आज यह first bedroom में enter करते ही आप देखिए शांदार यहाँ पर अभी भी काम चल रहा है दोस्तो बताना चाहूँगा कि यह finishing नहीं है अभी सिर्फ और सिर्फ sample ready है आप लोग कर सकते हैं अपने दर्फ का पेंट कराई है फॉल सीलिंग पर अपने इसाब से colors लगवाई है अपने इसाब से wallpapers लगाई है attached washroom with wardrobe facility आप wardrobe देखिए आप कितना amazing wardrobe है look at this king size wardrobe king size wardrobe की जब मैं बात कर रहा हूं तो यहां पर इस wardrobe close करता हूं यहां पर आपके handles लगेंगे यह आपका प्रॉपर एक पहड़ा ही आलिशान बहतरीन रूम यहां से master bedroom है so master bedroom से आकर मैं आपको balcony मैंने लेके जाओं तो फिर क्यासी बात करती मैंने तो master bedroom से balcony बाता हो तो balcony का size देखिए just look at the size area आप देखिए फुट्रेस से यहां पर आपको proper glass railing बिलती है ठीक है कितना खुला है यह आप देख सकते हैं कि काफी काफी अच्छा बातावरन है बहुत चौड़ी गली 30-foot का रोड है यह प्रॉपर मार्केट आपको गली से बाहर निकलना पूरी मार्केट है पूरी लाइन से मार्केट है नियर पाउट मार्केट सब कुछ मिलेगा आपको यह वाशी अरिया आपका यहां पर टैप लगेगा स्विचेश को देखिए एक बार तरह हर एक जगा पर ऐसे स्विचेश मिलने वाले हैं आपको लुक एट अपर इनोवेशन आप देख सकते हैं यहां पर बैलकेटी में आपको यहां पर प्रॉपर तीन लाइट मिल जाएंगी जबकि बैलकेटी में रॉष्णी की कभी कमी नहीं आने देगी नाव फॉस्ट रूम से निकल करके सेकेंड रूम में एंट्रे भी कर चुका हूं है और बात करते करते हम पहुंचके अपने सेकेंड ब ऋपला दो पला उपर तीन अलग पॉर्षन है अको साथ ही यहां पर आपको ड्रेसिंक सक्शन मिलेगा यहां पर प्र आपको मिरर मिलता है ड्रेसिं क्सेंच्शन यहां सब जगह पर आपको India automobile you look at the wallpaper किता amazing wallpaper है and मैं मिस्स नहीं करूंगा इस खुबशूरत से TV पैनल को look at this TV पैनल कितना amazing TV पैनल है पूरा wooden में हैं लेकिन इतना बहतरीन हमने यहाँ पर wallpaper ही है जो हमने इस पर use किया है लेकिन एक पूरे room को हमने theme based कर दिया है जो के grey theme के अंदर है again miss मत कीचेगा false ceiling पर आप अपने accordingly colors करवा सकते हैं now look at this attached washroom यहाँ पर एक attached washroom आपको provide कर रहे हैं जैसा मैंने आपको बताया था इस पूरे घर के अंदर आपको similar modular switches मिलते हैं so हर room के अंदर same modular switches मिलते हैं आपको now अब यहाँ से move करते वे चलेंगे अपने third bedroom के अंदर and देखते हैं वहाँ पर क्या surprises है हमारे लिए so पहुंच यहाँ अपने third bedroom के अंदर third bedroom में look at the fall ceiling यहाँ पर काम चालू है electricity का काम already running में है wallpapers लग चुके है surprises में है कि मैं आपको यहाँ पर दे रहाऊ में split AC की wall mounted fitting already सब कुछ करा दिया है proper wiring के साथ करा दिया है just you need to take your split AC hang it over here and it starts working बातों बातों में देख लीजी यहाँ पर भी एक LED TV पैनल आपको प्रोवाइड कर रहे हैं एक hall में एक आपके master bedroom में एक आपके third bedroom में आपके पास तीन चार जगा पर options हैं जहां पर अपना टीवी प्लेस करवा सकते हैं problem कहीं भी नहीं है कुपसूरत चांदार फ्लैंट है बस इसका जो price है उसको बताने के लिए जैसे आपने देखा होगा notice कि वीडियो में कमलदीब जी आज मजूद है यहाँ पर तो वो hall मे यहाँ पर देख लीजिए आपके hall में adjacent है open kitchen area जहां मैं खड़ाओ यहाँ पर आपकी चिबनी लगेगी यहाँ पर आपके glass cabinets होंगे दोनों साइट पे glasses लगने वाले हैं shelves हमेशा की तरह जैसा मैं आपको बताता हूं तो shelves जड़ा count कीजिए कितने shelves है 1,2,3,4,5,6,6,6 इध इस अमेजिंग kitchen में आप नहीं देखा इस साइट पे छे इस साइट पे पास टोडल 11 cabinets है सबसे खुबसूरत बात है कि यह मैंने चानल बाहर निकाला मैंने स्कॉल का सब पुश्च किया अपने बंद हो जाएगा and सबसे बहतरी और सबसे मेरा सबसे favorite question है जो मुझसे मेरे viewers पूछते हैं that is fridge का space यह है आपके fridge का space यहाँ प्रोवाइड कर रहो हम आपको अपके fridge रखने का area है proper double door single door side by side कोई भी fridge लगा यह बहुत जादा space है यहाँ पर and आपको मैंने starting में दिखा आपको मिलते हैं यहाँ पर common washroom area जेकर हर एक चीज video door phone facility बहुत कुछ है तो वेट कीजिए stay tuned रहे हैं क्योंकि कमल दीप चीफ प्राइस बताने वाले हैं च्छपन लाख ठीक है 50 55 60 60 200 गज एक सो तीस गज है तो मैं इसमें तो मैं इसमें पच्पन हिसाब से अगर मैं जोड़ के चलू तो मैं 30 लाख और जोड़ देता हूं ठीक है तो यह हो गया पिचासी लाख नहीं है तो मेरे साब से 10 लाख कम कर लेते हैं 75 लाख और जहां तक मेरा आइडिया यह 75 लाख से भी कम होगा लेकिन 75 लाख मेरी तरफ से लास्ट आपके बाद काटूंगा नहीं देखेंगे लोकेशन के अंदर बड़े प्यारा सेट लेका हैं 3bh के आप देखेंगे जुमर विनीशिंग कहते हैं ना दिल खोलके हैं से मिल खोलके काम के है और अब तो काम चल रहा है इसके अंदर यह नहीं कह रहा है कि काम कम्प्लीट हो पूरी कोशी कर रहे हैं कि हम अपने कश्मर को अच्छी से अच्छी चीज़ दें बैतर चीज़ दें और इसके अमाउंट के बाद तो सिम्रंद आपके बाद बल्कुल ठीक है रेल्टी में इसका जो रेज़ जब इसे अस्तिलाक का था बड़ हमने क्लाइंट को रिकॉर्म